दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश पर विशेष जांच टीम ने दिल्ली के रोहिणी स्थित एक आध्यात्मिक आश्रम पर छापेमार कार्रवाई की और 19 दिसंबर को अध्यात्म की ओर ले जाने वाले आश्रम में ड्रग्स की गोलियां और सीरिंज बरामद हुई। हाईकोर्ट को पूरा मामला बताया गया और 21 दिसंबर को एक बार फिर रेड पड़ी और इस आश्रम से 41 लड़कियां बरामद हुई। आश्रम को चलाने वाले का नाम virendra dev dixit है, जो अभी पुलिस के हाथ नहीं लगा है। और इस बाबा की कहानी शुरू होती है गुजरात से। ये बाबा गुजरात के अहमदाबाद ज़िले में पालदी इलाके का है और इस बाबा की कहानी की शुरुआत वहीं से होती है। उन्नीस सौ उनसत्तर में virendra dev dixit अहमदाबाद में पीएचडी करने आए थे और वहां पालदी इलाके में प्रभु पार्क स्थित प्रजापिता ब्रह्मकुमारी आश्रम में गए। उस वक्त ब्रह्मकुमारी रही वेदांती ने उसे पीएचडी कोर्स की जानकारी दी। पूरे देश में ब्रह्मकुमारी आश्रम की स्थापना करने वाले लेखराज कृपलानी की जब मौत हो गई तो virendra dev dixit ने कहा कि मैं लेखराज कृपलानी हूँ और मैं कृष्ण हूँ। इसके अलावा वीरेंद्र ने यह भी कहा कि उनके अंदर शिव निरंकार की आत्मा भी आ गई है और कहा कि मैं शंकर हूँ। आश्रम की ब्रह्मकुमारियों ने इसका विरोध किया और virendra dev dixit को अहमदाबाद के ब्रह्मकुमारी आश्रम से बाहर कर दिया गया। इसके बाद वो माउंट आबू गया, जहां से उसने आश्रम में ब्रह्मकुमारियों से कहा कि 1970 में वो ही शंकर था, तो वहां ब्रह्मकुमारियों ने उसकी पिटाई कर दी, जिसके बाद उसे माउंट आबू भी छोड़ना पड़ा और वो अहमदाबाद वापस आया। वहां उसने दलसुख भाई के घर में शरण ली और 1970 से 1973 तक वीरेंद्र देव ने अहमदाबाद में ही गिरीश अर्धवारियू के घर में शरण ली। इस दौरान उसने ब्रह्मकुमारी की मुरली के खिलाफ नगाड़े की धुन लिखनी शुरू कर दी ताकि वो खुद को शंकर साबित कर सके। इसके बाद ब्रह्मकुमारियों ने फिर से virendra dev dixit की पिटाई कर दी, जिसके बाद उसे फिर से अहमदाबाद छोड़ना पड़ा। 1973 में वो दिल्ली आया और वहाँ उसने पुष्प माता के घर में रुका। पुष्प माता की एक 9 साल की बेटी थी। वीरेंद्र देव ने उसके साथ रेप किया और कहा कि वो उसे जगदम्बा देवी बना देगा और 1977 में उसने वो घर छोड़ दिया और प्रेमकांता के घर में रहने चला गया। उसने प्रेमकांता को भी जगदम्बा बनाने के लिए कहा और उसका भी रेप कर लिया। वीरेंद्र देव ने 1973 से 1976 के दौरान आजादपुर दिल्ली की सीता माता, पुष्पा माता, कड़कड़ूमा की संतोष माता के अलावा फरीदाबाद की सोमा और शांति के साथ भी रेप की घटना को अंजाम दिया। उसने सभी को खुद के शंकर होने का ढोंग रचाया। 1973 से 1976 के बीच कभी भी वो एक जगह पर नहीं रहा, क्योंकि ब्रह्मकुमारियां उसे मार देना चाहती थी। 1976 में वीरेंद्र देव ने एक ग्रुप बनाया, नाम रखा एडवांस पार्टी। इसे आगे चलकर नाम दिया गया आध्यात्मिक ईश्वरीय विश्वविद्यालय। 1977 में दिल्ली के ही अशोक पाहुजा ने उसकी पिटाई की। इसके बाद वो फर्रुखाबाद के कानपुर चला गया। 1978 में वो एक साल तक कानपुर में रहा। इसके बाद उसने ये कहना शुरू कर दिया कि लेखराज कृपलानी की आत्मा उसके अंदर आई है और उसके अंदर कृष्ण की आत्मा है, जिसे 16,108 गोपियों की ज़रूरत है। इसके लिए उसने किशोरियों और युवतियों के साथ रेप करना शुरू कर दिया और 31 दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे को एक दक्षिण भारतीय शख्स ने वीरेंद्र का विरोध किया तो वीरेंद्र द्वारा उसकी हत्या कर दी गई। उन्नीस सौ अट्ठानवे को कोलकाता की युवती के घर वाले कंपिल थाने पहुंचकर बेटी को आश्रम में बंधक बनाने रखने और उस पर रेप का आरोप लगाया। पुलिस आश्रम पहुंची तो आश्रम के 11 सेवादारों ने गिरफ्तार कर पीड़िता को नारी निकेतन भेज दिया गया। इसके बाद उन्नीस को दिल्ली के अशोक पाहुजा ने वीरेंद्र देव दीक्षित के साथ ही कमला और कर्नाटक की शांता बहन के खिलाफ केस दर्ज करवाया। उन्नीस सौ अट्ठानवे को मथुरा की एक महिला ने भी वीरेंद्र और कमला के खिलाफ रेप का मुकदमा दर्ज करवाया और भी कईयों के द्वारा उसके खिलाफ मुकदमे दर्ज करवाए गए। छः महीने तक वो जेल में रहा और आयकर विभाग द्वारा छापेमार कार्रवाई की गई, जिसमें उसके आश्रम से पाँच करोड़ रुपए जब्त किए गए थे। उसका एक आश्रम कोलकाता में भी था, जिसका मुखिया रॉबिन दास 2015 में पुलिस ने आतंकियों की मदद के आरोप में उसे जेल भेजा था और कहा जाता है कि छापेमार के दौरान उसके आश्रम से 30 लड़कियों को भी बरामद किया गया था। वीरेंद्र दीक्षित ने दिल्ली के रोहिणी को अपना ठिकाना बना लिया था और यहाँ से अपने वो काले कर्मों को अंजाम दे रहा था और 16,108 गोपियों की ज़रूरत बताने वाले इस बाबा के आश्रम में जब 19 दिसंबर को रेड पड़ी तो पता चला कि वो आश्रम में नहीं है, बल्कि वो एक पूरी तरह से किले की तरह बना हुआ है, एक महल जैसा बना हुआ है। और दिल्ली हाईकोर्ट के आदेश पर जब टीम ने 21 दिसंबर की सुबह रोहिणी आश्रम पहुंची तो पूरे आश्रम की तलाशी लेने में नौ घंटे से भी ज़्यादा का वक्त लगा। 1200 वर्ग गज के आश्रम में 22 कमरे हैं, जिनमें 13 के ताले तोड़ दिए गए हैं। इस दौरान वहां से इकतालीस लड़कियों को बरामद किया गया है और इनमें से तीन लड़कियां रिटायर्ड इंस्पेक्टर की भी है। वीरेंद्र दीक्षित को महंगी गाड़ियों का भी शौक है और उसके आश्रम के आसपास रहने वाले लोगों ने उसे कभी नहीं देखा है, लेकिन वो आश्रम में आता है तो लोगों को पता चल जाता है और इसकी ये वजह है कि लोग उसकी लग्जरी लाइफ के बारे में जानते हैं। तो जब भी वो आश्रम में आता है तो आश्रम में रौनक बढ़ जाती है। उसके काफिले में नौ कारें चलती हैं, जिनमें मर्सिडीज़ और ऑडी कंपनी की कारें भी शामिल हैं। वीरेंद्र देव ने दिल्ली के अलावा पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में भी आश्रम बना रखे हैं और इसके अलावा उसका एक आश्रम नेपाल में भी है। इस मामले में जांच का जिम्मा सीबीआई के पास है, जो वीरेंद्र देव दीक्षित की गिरफ्तारी के लिए जगह-जगह पर दबिश दे रही है और उसकी तलाश लगातार जारी है ताकि पुलिस उसे कड़ी से कड़ी सजा दे सके।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.